हेलो बच्चो कैसे हैं आप सब आज हम फिर से कुछ नया सीखेंगे ना आज हम सीखेंगे चित्र कहानी तीन को एक कविता के रूप में पढ़ेंगे ठीक है शुरू करें चलो शुरू करते हैं हाती जी बोले शेरू से हम सीखो जूला जूले हाती जी के भारी बोज से शेरू जी उपर लटके उपर ही टंकर रह गए शेरू का दम निकले सभी जानवर मिले शेरू से अब हाती उपर अटके एक तमें तो बल है इतना एक अकेला कहीं टिकेना कैसी लगी आपको कविता अच्छी लगी अब मैं आपसे कुछ सवाल पुछूं ठीक है अब आप ये बताओ इस कहानी में सीसो जूला कौन कौन जूल रहे हैं हाती और शेर ठीक है ये बताओ हाती नीच था भारी था वो हाती नीच था तो उपर कौन लटक गए शेर लटक गए शेरू उपर लटक गए अब जब सारे जनवरों ने देखा कि शेरू जी तो उपर लटके हुए तो उन्होंने क्या सोचा एक साथ शेरू से और फिर क्या हुआ तो अब हमने इस कहानी से क्या सीखा है एकता में बहुत बल है अच्छी लगी न कविता पोस्टर भी पूरा समझ में आ गया ठीक है अब थैंक यू तो बोलो ए हुच्छी बाइ बीकोर्लो बाइ बीकोर्लो